CONGRESS पार्टी तो घटिया लोगों की पार्टी है। इंदिरा गांधी के कर्म बुरे थे इसलिए मरी।
उन्हें भी।
पिचहत्तर में इमरजेंसी लगा के सारे देश के जो है लोगों को जेल में डाल दिया, अपनी सत्ता बचा ली। समझ नहीं रहे, दलित पिछड़ों और मुसलमानों से वोट लेते थे और उसके बाद में वोट लेने के बाद में उनको भूल जाते थे, ब्राह्मणों के लिए काम करते थे। इंदिरा गांधी की पॉलिसी थी। राज राज सत्ता ये नहीं कहती कि जब किसी पर जो है तो कोई जुर्म तय हो जाए तो उसको जो है हट जाना चाहिए आकाशवाणी में। तो वो जो है परसों MODI को एक चैनल बैठे गाली दे रही थी।
नमस्कार, मैं नूरजहां और इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के JANTAR MANTAR पर। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे पोस्टर लगा हुआ है नवंबर उन्नीस सौ चौरासी कत्लेआम। दिल्ली पुलिस और CONGRESS पार्टी ने अरावली की पहाड़ियों में सिखों की लाशों को पेट्रोल, डीजल और केमिकल फूंक दिया था। जिस तरीके से यहाँ पे आपने लिखा हुआ देखा है, आज 31 अक्टूबर है, आज ही के दिन सिखों का नरसंहार हुआ था। लेकिन वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो आज ही के दिन 31 अक्टूबर वाले दिन इंदिरा गांधी का जो है देहांत हुआ था, तो उसी को लेके लोग शोक मना रहे हैं, रक्तदान किया जा रहा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो सिखों के साथ भी बहुत ही नरसंहार हुआ था, तो उसी को लेकर हम बात करेंगे। क्या कहेंगे सर इस बात पे?
देखिए, सिखों के साथ बड़ा अन्याय हुआ, बहुत बड़ा अत्याचार हुआ। राजीव गांधी ने कहा जब इंदिरा गांधी मरी कि जो बड़ा पेड़ गिरता है तो ज़मीन हिलती है, तो बड़ा पेड़ हो गई उसकी माँ तो, और ये सब बेकार हो गए, समझे ना, ज़मीन हिल गई और इनको मार दिया।
हम्म, अच्छा।
तो वो अत्याचार हमने स्वयं देखा था, क्या क्या हुआ।
हम्म,
लोगों की पगड़ियाँ उतार करके, लोगों के गले में टायर, जलता हुआ टायर डाल करके जिंदा जला दिया, और उनको दफनाया भी नहीं गया, उनको जलाया भी नहीं गया, उनको कहीं नहीं ले जाया गया।
हम्म,
ये एक बहुत बड़ा अत्याचार हुआ, समझे ना।
हम्म।
और, और ये इंदिरा गांधी की मौत के बाद ही हुआ, और ये इसका श्रेय
लेकिन इंदिरा गांधी को भी तो मारा गया है ना, मरवाया गया है उन्हें भी।
इंदिरा गांधी के कर्म बुरे थे इसलिए मरी।
कहाँ बुरे कर्म थे, इतना अच्छा उन्होंने काम करा है देश के लिए।
इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी ने इतना अच्छा काम कराया, इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई उन्नीस सौ पचहत्तर में। आप तो उस समय थी नहीं शायद, या होंगी तो दो एक साल की होंगी।
हम्म,
और पचहत्तर में इमरजेंसी लगा के सारे देश के जो है लोगों को जेल में डाल दिया, अपनी सत्ता बचा ली।
हम्म, हम्म,
राज राज सत्ता ये नहीं कहती कि जब किसी पर जो है तो कोई जुर्म तय हो जाए तो उसको जो है उसको हट जाना चाहिए।
हम्म,
सबसे बढ़िया पेशा राज का ये, सत्ता का ये, शासन का ये। अब वो उस पर कब्जा ज़बरदस्ती किया, उसके बाद में उसने फिर जो है जो दोबारा वो राज में आ गई, और दोबारा राज में आके के उसने सिखों को इसके लिए वो बनाया, समझे ना।
हाँ, लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए उन्होंने अच्छे काम भी तो करे हैं, देश के लिए इतना काम करा है, नीतियां बनाई हैं, आप उन्हीं को इतना बुरा बोल रहे हो।
क्या अच्छे काम करें? अच्छा, एक आध काम अच्छा बताइए ना आप, क्या अच्छे काम करें, कौन से अच्छे काम करें?
इतने हाँ,
अपने जो है घर को, अपनी जो है संपत्ति को बढ़ाने के अलावा, अपने नाम को बढ़ाने के अलावा मुझे तो कोई अच्छा काम नहीं लगता।
हम्म,
गरीबों के लिए कोई अच्छा काम नहीं किया।
हम्म,
वो जो है दलित, पिछड़ा और मुसलमानों से वोट लेते थे और ब्राह्मणों के लिए काम करते थे, ये बहुत अच्छा काम था।
हम्म, तो दलित पिछड़ों के लिए काम करा ना तभी तो वोट मिले।
CONGRESS की ये पॉलिसी कहाँ करा दलित पिछड़ों के लिए काम? मैं वो कह रहा हूँ, आप समझ नहीं रहे। दलित पिछड़ों और मुसलमानों से वोट लेते थे और उसके बाद में वोट लेने के बाद में उनको भूल जाते थे, ब्राह्मणों के लिए काम करते थे।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ।
इंदिरा गांधी की ये पॉलिसी थी।
हाँ।
ये है मामला।
तो आप ये कहना चाहते हैं कि वो वोट लेके फिर नहीं काम करते थे?
नहीं काम करते थे गरीब के लिए।
तो आप पूरा CONGRESS पार्टी को एक तरीके से वो टारगेट कर रहे हैं आप?
CONGRESS पार्टी तो घटिया लोगों की पार्टी है।
घटिया लोगों की पार्टी है।
हाँ।
इतने साल उन्होंने सत्ता पे वो संभाली है पूरा, उन घटिया बोल रहे हैं।
नहीं, सत्ता इसलिए संभाली कि उस समय तक लोग जागरूक नहीं थे, लोग जागृत नहीं थे और बड़ा वर्ग उसको वोट देता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ का एक समाज है, वाल्मीकि समाज, उसके जो बूढ़े बड़े हैं, जो पगड़ियाँ बांधते हैं, उसके सामने CONGRESS की बुराई कर दो तो तुम्हें मार देगा वो।
हम्म। अच्छा।
आज भी ऐसा ही है वो, लेकिन उसका न, उसकी नई पीढ़ी बदली है थोड़ी।
हम्म।
और उसके बाद में काशीराम पैदा हुआ तो काशीराम ने दलितों को बदला, जाटवों को बदला, दूसरी जातियों को बदला, मेहनत करी उसने, तब जाके जो है CONGRESS खत्म हुई।
हम्म। अच्छा।
और CONGRESS की सच्चाई और
CONGRESS खत्म कहाँ हुई है? आज भी देख लीजिए पूरे टक्कर पर हैं वो MODI जी के।
टक्कर पर रहे कुछ भी रहे, लेकिन राज में नहीं आ रही है चौबीस में, ये भी नोट कर लो।
अच्छा।
मैं भी रहूँगा, शायद नहीं रहूँ, लेकिन आप तो रहेंगी।
हाँ, तो MODI जी के राज में आप क्या देख लीजिए, महंगाई देख लीजिए आप, और देख लीजिए महिलाओं की सुरक्षा कित
देश तरक्की भी कर रहा है, MODI जी के राज में देश तरक्की भी कर रहा है, सारे दुनिया में भारत का नाम भी आज, हाँ सारी दुनिया में नाम है।
हाँ। हाँ। तो बाहर नाम करने से क्या होगा? आप देश की हालत देखिए ना, महंगाई देखिए आप पहले।
महंगाई तो देखिए समय के अनुसार बढ़ती है और महंगाई बढ़ेगी और, समझिए ना, ये तो जो है समय के
हम्म। लेकिन वहीं आप देखिए जो राहुल गांधी नहीं गांधी परिवार के उसमें राज में देखा था कि महंगाई कहाँ थी, और अब देखिए टमाटर के दाम, प्याज के दाम देखिए आप।
उनके ज़माने में भी महंगाई थी, समझे ना।
हाँ।
टमाटर और प्याज आज महंगे हो गए हैं, उनके ज़माने में बहुत है।
आप सिलेंडर बता दीजिए ना।
सिलेंडर तो उनके ज़माने में था ही नहीं, नहीं था सिलेंडर, नहीं था उनके ज़माने में।
था ना चार सौ।
हम हम जो है वो चलाते थे स्टोव और उससे धुआं निकलता था, हम जो है उससे खाना बनाते थे।
हम्म।
सिलेंडर तो जो है MODI जी वाजपेयी जी के राज में पैदा हुआ, घर घर पहुंचा, सिलेंडर उस समय था ही नहीं।
हाँ। हाँ। तो आप देखिए ना महंगा कितना हो गया है, बारह सौ।
महंगा तो जो है समय के अनुसार होता ही है, महंगाई तो इतना महंगा।
हाँ, तो इतना महंगा करेंगे कि गरीब ले ही ना पाए।
हाँ, नहीं तो जो है KEJRIWAL की तरह करें, बिजली हाफ पानी माफ़, महिला माफ़, बस में महिला बिना पैसे चलेगी। जब देश जो है श्रीलंका पहुंच जाएगा, दिवालिया हो जाएगा तो पता लगेगा।
हाँ। हाँ।
तो कुछ तो मतलब कलेक्शन आना चाहिए।
तो वो काम तो कर रहे हैं महिलाओं के लिए कम से कम, MODI जी क्या कर रहे हैं?
बड़ा काम है ये, ये को ये बहुत बड़ा काम है जो महिला को बिना टिकट चलाओ।
हाँ।
जो महिला पचास पचास हज़ार रुपया लाख लाख रुपया तनख्वाह लेती है, वो दस रुपये की टिकट नहीं ले सकती।
हाँ।
उसको
महिला लाख लाख रुपए की तनख्वाह ले रही हैं, कहाँ कहाँ मिल रही है उनको?
ले क्यों नहीं ले रही? ये सरकारी बाबू जो हैं, ये सरकार के ऑफिसरों में ये सब जो है तनख्वाह नहीं लेती पचास से ऊपर, इनकी अच्छी तनख्वाह नहीं है, वो भी जो है बिना पैसे चलती हैं।
हाँ। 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 हाँ।
आप जैसी कोई मेहनत करने वाली चले, मे, मेरी घरवाली चले, तब तो मान लो कि भाई गरीब औरतों के लिए किया है उसने। क्राइटेरिया बनाना चाहिए था, वो सबके लिए बना दिया।
हाँ। हाँ।
ये है।
हाँ।
और वो तो जो है सब चीज़ फ्री कर देगा। और उसके बाद में श्रीलंका पे जो है श्रीलंका से भी ज़्यादा बुरा हाल हो जाएगा फिर भागेगा। वो भागेगा ही नहीं वो तो दिवाली के आगे पीछे जेल जा रहा है।
अच्छा।
हाँ।
KEJRIWAL जेल जा रहे हैं?
नहीं जा रहा है तो आपको पता ही नहीं अभी तक। आप आपको मैंने बता दिया नोट कर लो।
अच्छा। हाँ।
वो जाने वाला है।
अच्छा।
हाँ।
कैसे कह रहे हैं आप वो जाने वाले थे?
मैं इसलिए कह रहा हूँ उसने सड़कों पे जो है शराब बहाई और उसमें पैसा बनाया बहुत सारा। और सबूत नहीं मिला तो वैसे ही मनीष सिसोदिया अंदर है।
कहाँ मिल गया सबूत आपको?
सबूत नहीं मिला तो वैसे ही जो मतलब SANJAY Singh अंदर है।
वो तो कह रहे हैं सबूत ही नहीं मिला है अभी तक।
सबूत नहीं मिला वैसे ही।
ऐसे ही उनको अंदर कर रहे हैं।
अच्छा ये इसका मतलब कोर्ट और कानून सब पागल है ऐसे ही अंदर कर देता है।
हाँ। अरे वो तो MODI के बोलने से जा रहे हैं, ईडी ही छापा जा
MODI कहाँ बोला है? MODI इस बारे में कहाँ बोला है? कहाँ गया MODI बोलने को?
हाँ।
MODI का क्या मतलब है इसमें बोलने से? उन्होंने जो कर्म किए उन्होंने जो कमाया है उन्होंने जो पैसा लिया है वो जो है एजेंसियाँ निकालेंगी नहीं।
हम्म। हम्म।
ये एजेंसियाँ जो लाख लाख दो दो लाख चार चार लाख तनख्वाह लेती हैं तो उनका काम नहीं है ये काम करना कि भाई इसने गलत काम किया ये।
हम्म।
हाँ।
वो तो कह रहे हैं MODI के राज पे काम कर रहे हैं।
MODI के राज पर काम कर रहे हैं मतलब?
अरे MODI भेज रहा है ना ईडी को, नारे लगते हुए नहीं देखे आपने कि जब जब MODI डरता है ईडी को आगे करता है।
हाँ। हाँ ये तो सब लगेगा ही ये तो होगा ही। आपको चैनल ने भेजा है तो मेरे लिए भेजा है कि जवाहर का ही लेके आना इंटरव्यू बस और कुछ मत करना यही होता है।
ना ना, हम निष्पक्ष रहते हैं, मीडिया निष्पक्ष रहती है, आप बताइए निष्पक्ष रहती है।
हाँ। मीडिया कहाँ निष्पक्ष है कहाँ निष्पक्ष है? मैं पैसा नहीं दूँ तो मेरा नाम भी नहीं आएगा कहीं। मीडिया तो पैसा लेता खड़े हो गए ये जो होते हैं मैं आप नहीं ले रहे चलो मैं आपको बता दिया।
हम आपसे पैसे ले रहे हैं क्या?
ये जो ये जो लगाते हैं RAJNITI CONGRESS की बड़ाई करने वाला उसको बढ़िया भैया कहेगा बढ़िया तरह से लेगा।
हम्म।
और जो CONGRESS के इसमें गुणों को बता दे वो गलत होगा। मैं बताया ना कि
तो आप बड़े चैनल वालों को देखो ना, वही MODI की वाह वाही करते हैं, वह उन्होंने दिखाया MODI के खिलाफ कुछ, वही करते हैं।
ऐसा नहीं करते बाबा एक पर पर एक महिला है क्या नाम है उसका रेनू मित्तल।
हाँ। हाँ।
मेरे एक दोस्त की वो है रिश्तेदार अनंत मित्तल की।
हाँ।
वो जो है उसका भाई इसमें था आकाशवाणी में समझे ना? तो वो जो है परसों MODI को एक चैनल बैठे गाली दे रही थी।
अच्छा।
हाँ तो उससे क्या होता है? वो तो वो तो उसकी पॉलिसी है देना।
जी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि इन्होंने बताया कि जो इंदिरा गांधी है, मतलब इंदिरा गांधी को जो मारा गया वो गलत नहीं था, लेकिन जो सिखों के साथ हुआ वो कह रहे हैं वो वो ज़्यादा गलत हुआ, उनका नरसंहार किया गया। तो उसी को लेकर ये लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, कहा जा रहा है कि जो दिल्ली पुलिस और CONGRESS पार्टी बताएं कि पाँच हज़ार सिखों की लाशें कहाँ गईं, वही सवाल उठ रहा है कि पाँच हज़ार सिखों की लाशें कहाँ गईं। तो उसी को देख के ये लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, लगातार बार बार यहाँ पे आते हैं प्रदर्शन करने। तो आप इनकी बात से कितना सहमत है, क्या सही है ये, हमें ज़रूर बताइएगा और देखते रहे JANHIT AWAZ.